Friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूं। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों, आज हम फरवरी महीने के जितने भी हिमाचल प्रदेश से करंट अफेयर्स बन सकते हैं सभी को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। टॉप 50 जो है करंट अफेयर्स आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों, ये फरवरी महीने का पूरा निचोड़ जो है मैं आपके सामने लेकर आई हूँ। हर एक क्वेश्चन को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और ज़रूर आपको इससे देखने को मिलेंगे क्वेश्चंस जो भी एग्ज़ाम अभी होने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य को देश का पहला हरित राज्य बनाने का लक्ष्य 2025 तक रखा है? तो दोस्तों, वो राज्य है हमारा हिमाचल प्रदेश। आइए इसके बारे में कुछ चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों, हिमाचल प्रदेश जो सरकार है उसने जल विद्युत, हाइड्रोजन और सौर ऊर्जा का जो दोहन करने और राज्य को जो है 2025 तक देश का पहला हरित राज्य बनाने का लक्ष्य जो है निर्धारित किया गया है। तो इसमें काफ़ी चीज़ें हैं जो उन्होंने प्राथमिकता जिसे दी है। इसमें से जो है पहला है, राज्य के 3 जिलों में पहले चरण में जो है पेट्रोल डीजल वाहन की जगह जो है इलेक्ट्रिक गाड़ियों का प्रयोग होगा। दूसरी चीज़ जो उन्होंने की है कि 3 जिले शिमला, हमीरपुर और कांगड़ा के पहले चरण में जो है इसे शुरू किया जाएगा। वहीं दूसरे चरण में अन्य जिलों में भी यह प्रयोग किया जाएगा। वहीं नेक्स्ट बात करें 2023-24 के दौरान जो है प्रदेश में 500 मेगावाट की सौर ऊर्जा जो है स्थापित करने का भी इन्होंने लक्ष्य रखा है। इसके साथ ही 200 मेगावाट क्षमता की परियोजनाएं हिमाचल प्रदेश ऊर्जा निगम लिमिटेड जो है उसकी ओर से भी स्थापित करने की बात कही जा रही है। तो दोस्तों, ये सारी चीज़ें हैं जो हमारे राज्य को जो है हरित राज्य बनाने के लिए जो है इसकी पहल की जा रही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कहाँ हिमाचल प्रदेश निकेतन का शिलान्यास किया है? तो दोस्तों, ये किया है दिल्ली में। ठीक है, दिल्ली में अगर बात करें तो हिमाचल के जो मुख्यमंत्री हैं अभी सुखविंदर सिंह सुक्खू ने दिल्ली के द्वारका में जो है हिमाचल निकेतन के बिल्डिंग का जो निर्माण है उसकी नींव रखी है। यहाँ पर जो है दोस्तों, ये हिमाचल प्रदेश के विद्यार्थियों और उधर के जो निवासी हैं उसके लिए आवास की सुविधा ये प्रदान करेगा। इसके लिए जो है 57.72 करोड़ रुपए की लागत से जो है ये 5 मंजिला जो है बिल्डिंग बनेगी, जिसमें जो है 2 वीआईपी कमरे होंगे, 36 सामान्य कमरे होंगे और 40 अन्य कमरे इसमें बनाए जाएंगे। तो याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस राज्य सरकार ने हिमकैड नाम की एक नई योजना शुरू की है? तो दोस्तों, हिमाचल प्रदेश सरकार ने जो है हिमकैड नाम की जो योजना है शुरू की है। आइए इसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों, हिमाचल प्रदेश जो है हिमाचल प्रदेश की राज्य सरकार ने किसानों को सिंचाई की सुविधा प्रदान करने के लिए हिमकैड नाम की ये योजना शुरू की है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि हिमकैड किससे रिलेटेड है, तो किसानों को ये सिंचाई की सुविधा प्रदान करवाती है। तो इसके लिए दोस्तों योजना बेहतर जल संरक्षण, फसल विविधीकरण और एकीकृत खेती के लिए जो है किसानों को खेतों को शुरू से अंत तक जो है एक संपर्क प्रदान किया जाएगा। और दोस्तों इस योजना के तहत जो है 2024 तक जो है 23,343 हेक्टेयर कृषि जो है हेक्टेयर भूमि जो है कृषि योग्य बनाने का भी बात इसमें कही गई है। तो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जो ये जितने भी पॉइंट्स आपको इसमें बताए जाएंगे सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको याद रखने हैं। और दोस्तों इस योजना के लिए जो है 305.70 करोड़ रुपए जो है इसकी मंजूरी दी गई है और 379 लघु सिंचाई योजनाओं को भी मंजूरी दी गई है। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। देश की चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन किस जगहों के बीच चलेगी? तो देश की चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस तो ये चलेगी दिल्ली से और दिल्ली से हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले तक ये चलेगी। इससे पहले जो है तीन वंदे भारत एक्सप्रेस चलाई गई हैं। तो दोस्तों ये तीन वंदे भारत कहाँ से चलती है? एक दिल्ली से वाराणसी के लिए चलती है, एक दिल्ली से कटरा के लिए चलती है और दिल्ली से औरंगाबाद के लिए चलती है। तो तेरह अक्टूबर को जो है ऊना रेलवे स्टेशन को हरी झंडी जो है दिखाई गई और जो है ये चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जो है चलाने का निर्णय लिया गया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में हिमाचल प्रदेश का एन क्यू ए एस प्रामाणिकता वाला पहला संस्थान कौन बना है? तो दोस्तों एन क्यू ए एस की अगर हम बात करें तो एन क्यू ए एस क्या है? स्वास्थ्य एवं पारिवारिक कल्याण मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानकों कार्यक्रम की शुरुआत जो है की गई है, ठीक है। ताकि ये शुरुआत किस लिए की गई है? ताकि बेहतर प्रदर्शन करने वाली सुविधाओं को पहचानने के साथ साथ समुदाय में सार्वजनिक अस्पतालों की जो है विश्वसनीयता में सुधार किया जा सका किया जा सके। तो ये कहाँ पर हुआ है दोस्तों? धर्मशाला अस्पताल में हुआ है। तो याद रखिएगा, इम्पॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में ओएसडी के पद पर किसे नियुक्त किया गया है?
OSD का मतलब है ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी। तो दोस्तों ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी के पद पर जो है चिराग भानु सिंह को जो है नियुक्त किया गया है। चिराग भानु सिंह जो है 2007 में अतिरिक्त जिला एवं स्तर न्यायाधीश नियुक्त किए गए थे। उसके अलावा उन्हें सोलन और ऊना में भी उन्होंने सेवाएँ अपनी दी है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में रजिस्ट्रार और लोकायुक्त के प्रधान सचिव के रूप में भी काम किया है। तो ये सारी चीज़ें आपको इनसे रिलेटेड याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे हिमाचल सरकार का विविध सचिव यानी कि लॉ सेक्रेटरी नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है शरद कुमार लंगवाल को। याद रखिएगा शरद कुमार लंगवाल क्या है, नए लॉ सेक्रेटरी ऑफ हिमाचल सरकार जो है बन चुके हैं। इनसे रिलेटेड आपको क्या याद रखना है? तो दोस्तों पहले जिला एवं स्तर न्यायाधीश थे, इससे पहले राजीव भारद्वाज जो हैं विविध सचिव के पद पर सेवाएँ दे रहे थे। तो शरद कुमार प्रेजेंट है, प्रीवियस पूछा जाए तो राजीव भारद्वाज थे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कालका शिमला रेलवे लाइन पर हाइड्रोजन ट्रेन परियोजना के लिए कितने करोड़ रुपए का अनुमानित बजट रखा गया है? तो दोस्तों कालका शिमला जो रेल लाइन है इस पर हाइड्रोजन जो ट्रेन है वो मेक इन इंडिया योजना के तहत जो है डिज़ाइन और निर्मित की जाएगी। तो वित्त मंत्री निर्मा निर्मला सीतारमन ने जो है रेलवे के लिए टोटल बात करें तो 2.41 लाख करोड़ जो है उसका प्रावधान किया है। लेकिन हम स्पेशली बात करेंगे कालका शिमला तो 870 करोड़ रुपए जो है इन्होंने इसके लिए जो है हाइड्रोजन ट्रेन परियोजना चलाई जाएगी। उसके लिए ये दोस्तों मेनली क्यों चलाई जा रही है, ताकि टूरिज्म को बढ़ावा मिल सके। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए देश की पहली हाइड्रोजन ट्रेन की शुरुआत की है? तो ये हमने डिस्कस कर लिया, हाइड्रोजन ट्रेन की शुरुआत की है हिमाचल प्रदेश ने ताकि टूरिज्म को बढ़ावा दे सके और इसी के लिए ही 870 करोड़ रुपए का अनुदान जो है वो मान्य किया गया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, केंद्र सरकार ने भानुपल्ली बिलासपुर लेह रेल परियोजना के लिए कितने करोड़ रुपए का प्रावधान किया है? तो 1000 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। याद रखिएगा बिलासपुर भानुपल्ली लेह रे, रेल परियोजना के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पैराग्लाइडिंग विश्व कप के लिए कुल्लू से संबंध रखने वाले गिमनर गिल, गिमनर सिंह का चयन भारतीय टीम में हुआ, यह प्रतियोगिता कहाँ पर होगी? तो दोस्तों ये प्रतियोगिता होगी थाईलैंड में। याद रखिएगा गिमनर सिंह पैराग्लाइडिंग जो है ये करते हैं। तो विश्व कप के लिए जो है कुल्लू से ये संबंध रखते थे, तो इनका चयन हुआ था। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पांचवी राष्ट्रीय मास्टर गेम्स में हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले से संबंध रखने वाले राजेंद्र शर्मा ने हिमाचल को शॉटपुट में कौन सा पदक दिलाया? तो उन्होंने पदक दिलाया है स्वर्ण पदक, याद रखिएगा। 100 मीटर दौड़ में जो है रजत पदक इन्होंने हासिल किया था और उन्होंने 9.15 मीटर जो है गोला फेंक कर स्वर्ण पदक पर अपना कब्जा जमाया था। और इससे पहले बात करें दोस्तों तो इन्होंने 2019 में जो है इटली में अंतर्राष्ट्रीय मास्टर गेम्स में भी देश को कांस्य पदक दिलाया था। तो ये याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है इससे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, हाल ही में एम्स बिलासपुर के नए अध्यक्ष का पदभार किसने संभाला है? तो दोस्तों एम्स बिलासपुर जो है इसका पदभार संभाला है डॉक्टर प्रोफेसर रणदीप गुलेरिया ने। तो दोस्तों डॉक्टर गुलेरिया जो है साल 2015 में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी नवाजा गया था और साल 2014 में जो है एमिनेंट मेडिकल पर्सन की श्रेणी में जो है इनको अवार्ड से भी नवाजा गया है। और दोस्तों ये जो है पल्मोनरी मेडिसिन एवं स्लीप डिसऑर्डर के प्रसिद्ध विशेषज्ञ हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए इनके बारे में कि इनकी स्पेशलिटी किस में है। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किसे केंद्रीय गुप्तचर प्रशिक्षण केंद्र central detective training institute vice principal के पद पर नियुक्ति मिली है? तो दोस्तों ये मिली है साहिल अरोड़ा को। याद रखिएगा, central detective training institute vice principal के पद पर साहिल अरोड़ा जी जो हैं इन्हें नियुक्ति दी गई है। और दोस्तों यह जो है केंद्रीय, बात करें केंद्रीय गुप्तचर परीक्षण केंद्र जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1973 में जो है केंद्रीय गुप्तचर प्रशिक्षण केंद्र यानी कि सेंट्रल डिटेक्टिव ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की स्थापना की गई थी। तो दोस्तों बद्दी में जो है डीएसपी के पद पर तैनात थे ये पहले साहिल अरोड़ा जी। केंद्रीय गुप्तचर विभाग अभी इन्हें दे दिया गया है और इस पर ये चार साल के लिए इन्हें नियुक्ति मिली है, तो ये आपने याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, मंडी के गोहर से संबंध रखने वाली अभिनेत्री चांदनी शर्मा को किस पुरस्कार से नवाजा गया? तो दोस्तों इन्हें दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से नवाजा गया। तो दोस्तों इंडियन प्रिंसेस विजेता गौहर की जो है चांदनी शर्मा को सोनी टीवी पर चल रहे धारावाहिक।
धारावाहिक कामना में बतौर बेस्ट एक्ट्रेस के लिए जो है इन्हें दादा साहेब फाल्के टीवी अवार्ड से नवाजा गया था, जिसे ताज होटल में आयोजित किया गया था। तो याद रखना है, चांदनी शर्मा मंडी के गौहर से संबंध रखती है। कौन से धारावाहिक के मिल, लिए मिला इन्हें? कामना में बतौर बेस्ट एक्ट्रेस के लिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हिमाचल प्रदेश में राशन डिपुओं में वर्ष 2023 में किस योजना के तहत मुफ्त राशन उपलब्ध कराया जा रहा है? तो दोस्तों कौन सी योजना है? राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना। आइए इसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों यह जो योजना है केंद्र सरकार की नई एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना है, जिसे 1 जनवरी 2023 से शुरू किया गया था और इसे एन एफ ए एस के अंतर्गत 81.35 करोड़ लाभार्थियों को जो है वर्ष 2023 के दौरान मुफ्त खाद्य पदार्थ ये प्रदान करेगी। तो ये इम्पोर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। कितने 81.35 करोड़ लाभार्थियों को ये 2023 तक मुफ्त खाद्यान्न पदार्थ प्रदान करेगी। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कालका शिमला नेशनल हाईवे पर सबसे लंबी सुरंग कहाँ बनाई जा रही है? तो दोस्तों कालका शिमला नेशनल हाईवे की बात करें तो ये बनाई जा रही है संजौली में। सबसे बड़ी जो है वो कहाँ पर है? मनाली में जो है वो है सबसे बड़ी, दूसरी होगी संजौली में। और ये कितने किलोमीटर है? तो 2.66 किलोमीटर ये सुरंग जो है इसकी लंबाई होगी। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। बरमूडा घास वाले देश का पहला क्रिकेट स्टेडियम कौन सा होगा? तो दोस्तों पहला क्रिकेट स्टेडियम जो कि बरमूडा घास से बनाया जाएगा ये है धर्मशाला क्रिकेट स्टेडियम। तो ये याद रखना है आपने, जो ये घास है उसका नाम क्या है? तो दोस्तों ये है पसप्लम नामक एक घास है जो गर्मी और सर्दी के मौसम में अलग-अलग रंग की नज़र आती है और मैच के दौरान भी ये खिलाड़ियों को दौड़ लगाने में आसानी प्रदान करेगी। तो याद रखना है घास का नाम है पसपलम, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। तो अगला है, किस संस्थान ने सेना के उपकरणों को रडार से अदृश्य बनाने की तकनीक विकसित की है? तो दोस्तों ये विकसित की है आईआईटी मंडी ने। आइए इसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मंडी के शोधकर्ताओं ने एक शोध में ये कहा है कि उन्होंने एक ऐसी उपकरण का निर्माण किया है जिससे दुश्मन जो है देश के रडार हमारे सैन्य उपकरणों को नहीं देख पाएंगे, ठीक है। और ये जो बात उन्होंने कही है ये आर्टिफिशियल मटेरियल तैयार किया गया है जिससे हमारे खुफिया सेना वाहनों या फिर खुफिया ठिकानों को दुश्मन के रडार की नज़रों से बचाया जा सकता है। तो मेनली इसका यही उद्देश्य है कि जो हमारी सैन्य वाहन हैं या फिर खुफिया ठिकाने हैं उसको दुश्मन के रडार से बचाया जा सके। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में चल रही Khelo India youth weight lifting प्रतियोगिता में कांगड़ा के सत्रह वर्षीय शुवंश ठाकुर ने कौन सा मेडल जीता? तो दोस्तों सत्रह वर्षीय शुवंश ने जो है सिल्वर मेडल जीता है और यह उन्होंने जो है 277 किलो भार उठाकर जो है देश को गौरवान्वित किया है। और दोस्तों राष्ट्रीय प्रतियोगिता के मुकाबले चार किलो भार इन्होंने अधिक उठाया था, ठीक है। जो रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ा उससे चार किलो अधिक इन्होंने उठाकर जो है ये मेडल अपने नाम किया है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोक प्रशासन संस्थान शिमला में शिमला के महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों लोक प्रशासन संस्थान के महानिदेशक शिमला की बात करें तो निशा सिंह को जो है लोक प्रशासन संस्थान शिमला की महानिदेशक के रूप में नियुक्ति मिली है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर प्रदेश का पहला इको फ्रेंडली सीवरेज प्लांट बनेगा? तो दोस्तों ये बनेगा मनाली कुल्लू में, ठीक है। याद रखिएगा प्रदेश का पहला इको फ्रेंडली सीवरेज प्लांट जो है यहाँ पर लगाने की बात चल रही है। मनाली शहर के आसपास दोस्तों करीब सात पंचायतों का जो सीवरेज है ये जोड़ने के लिए 369 करोड़ की सीवरेज और पेयजल योजना मंजूर की गई है। और दोस्तों यह योजना जो है सीक्वेंशियल बैच रिपेयर प्रणाली के तहत बनाई जाएगी। ये भी आपको याद रखना है किस प्रणाली के तहत, तो सीक्वेंशियल बैच रिपेयर प्रणाली यानी कि एस बी आर प्रणाली के तहत बनाई जाएगी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में खेलो इंडिया प्रतियोगिता में प्रेरणा मेहता ने कांस्य पदक जीतकर हिमाचल का नाम रोशन किया है। इनका संबंध किस प्रदेश के जिले से है? तो दोस्तों इनका है हिमाचल प्रदेश के बद्दी, मेनली सोलन की बात करें तो सोलन जिले के बद्दी से है इनका संबंध। तो आइए इनके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों प्रेरणा इससे पहले भी राष्ट्रीय स्तर पर जो है अंडर 17 और अंडर 15 में जो है स्वर्ण और छः कांस्य पदक जीत चुकी हैं। तो याद रखना है अभी फ़िलहाल इन्होंने जो जीता है वो है खेलो इंडिया प्रतियोगिता में जो है कांस्य पदक जीता है। और ये कहाँ से बिलोंग करती है? तो बद्दी सोलन से ये बिलोंग करती है। आइए अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, स्टार आइकॉनिक अवार्ड समारोह में सुंदरनगर की ऋचा शर्मा को किस रोल मॉडल अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों इन्हें यंगेस्ट वुमेन लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो हिमाचल के मंडी स्थित सुंदरनगर के भोजपुर की ये रहने वाली हैं और दिल्ली में youngest leadership role model award से इन्हें सम्मानित किया गया अभी, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं हिमाचल के वरिष्ठ मतदाता घूड़राम, जिनका हाल ही में 108 वर्ष की आयु में निधन हो गया, इनका संबंध किस जिले से है? तो दोस्तों ये थे पांवटा साहिब से। इन्होंने जब से मतदान शुरू हुए तब से लेकर जब तक इनका जीवन रहा, तो ये 108 वर्ष के थे, तो इन्होंने मतदान दिया था। तो ये 108 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया और ये पांवटा के रहने वाले थे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसने दूरदर्शन के डीडी हिमाचल चैनल की 24 घंटे प्रसारण सेवाओं का शुभारंभ किया है? तो ये किया है दोस्तों अनुराग ठाकुर और माननीय मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने। तो ये आपने याद रखना है कि अब दूरदर्शन जो है डीडी हिमाचल चैनल जो है इसका 24 घंटे प्रसारण की जो सेवाएँ हैं ये इन्होंने शुरू की हैं। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हिमाचल प्रदेश के लगभग कितने अनाथ बच्चों को जो है मुख्यमंत्री सुखाश्रय योजना के अंदर लाभान्वित किया जाएगा? तो दोस्तों ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि मुख्यमंत्री जी ने जो है नई स्कीम लॉन्च की है सुख आश्रय योजना, जिसमें जो है असहाय बच्चों और महिलाओं को जो है सहारा दिया जाएगा और इसमें टारगेट रखा गया है 6000 अनाथ बच्चों को जो है इसमें लाभान्वित किया जाएगा। तो ये इम्पॉर्टेंट है, काफ़ी जो चांसेस है इसके बारे में पूछा जा सकता है। तो इस योजना के बारे में जो है हमने लास्ट मंथ के जो करंट अफेयर्स किए थे उसमें डिटेल में डिस्कस किया था कि क्या है ये योजना, कितना पैसा जो है इसके लिए सैंक्शन हुआ है। आइए अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री सुख आश्रय योजना के अंतर्गत आवासियों को वर्ष भर आने वाले त्यौहार को मनाने के लिए कितने रुपए का अनुदान राशि दी जाएगी? तो दोस्तों जो त्यौहार होते हैं, कुछ ऐसे पिछड़े बच्चे या महिलाएँ हैं जो ये त्यौहार नहीं मना पाते, तो 500 रुपये जो है इनको देने की बात की गई है ताकि वर्ष भर में आने वाले जितने भी त्यौहार हैं वो इस योजना के तहत उन्हें 500 रुपये दिए जाएंगे ताकि उन त्योहारों को वो हर्षोल्लास से मना सकें। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस राज्य ने 14 फरवरी 2023 को 5G सेवाओं की शुरुआत की? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश ने ये की, किसके द्वारा? एयरटेल के द्वारा जो है ये जो है शुरुआत की गई है। 5G network की जो है इन्होंने लॉन्च किया है हिमाचल प्रदेश में। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, फिजी देश में बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन में हिंदी भाषा को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सम्मान से नवाजा गया? तो ये नवाजा गया डॉक्टर प्रोफेसर कुलदीप चंद्र अग्निहोत्री को। तो दोस्तों, जो डॉक्टर अग्निहोत्री हैं ये हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपति के रूप में जो है सेवाएं प्रदान कर चुके हैं और डॉक्टर अग्निहोत्री अनेक अकादमिक पदों के अतिरिक्त इन्हें बाबा साहेब अंबेडकर पुरस्कार भी मिला है और ये जो है भारत तिब्बत सहयोग मंच के संरक्षक के रूप में भी कार्य कर चुके हैं। तो ये आपने याद रखना है। तो इन्हें जो है बारहवें जो अभी सम्मेलन हुआ था फिजी में, हिंदी सम्मेलन, इसमें हिंदी भाषा को जो है बढ़ावा देने के लिए ये सम्मेलन मेनली आयोजित किया जाता है, तो इनको ये सम्मान मिला था। आइए अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के बने 29वें राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ला ने किस भाषा में शपथ ली? तो दोस्तों उनतीसवें राज्यपाल बने हैं शिव प्रताप शुक्ला जी। इन्होंने संस्कृत भाषा में जो है शपथ ली। इससे पहले जो है तीन, ये तीसरे राज्यपाल थे जिन्होंने संस्कृत भाषा में शपथ ली। इससे पहले जो दो थे, एक थे विष्णुकांत शास्त्री और आचार्य देवव्रत। तो इन दोनों ने जो है शिव प्रताप शुक्ला से पहले संस्कृत भाषा में शपथ ये ले चुके हैं। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये तीसरे राज्यपाल थे जिन्होंने संस्कृत भाषा में शपथ ली थी। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में वन विभाग का सबसे बड़ा चिड़ियाघर बनने जा रहा है? तो ये बनने जा रहा है कांगड़ा में। कांगड़ा में जो है वन विभाग द्वारा सबसे बड़ा जो है चिड़ियाघर बनाया जाएगा, जिसके लिए 250 करोड़ रुपए की अनुमानित जो है लागत मंजूर की गई है। और दोस्तों ये बनखड़ी में जो है इसकी भूमि का चयन हुआ है और इसका टोटल क्षेत्रफल कितना होगा, 190 हेक्टेयर जो है इसका टोटल क्षेत्रफल होगा। तो ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश राज्य सहकारी ग्रामीण बैंक के चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्त किया गया संजय सिंह चौहान को। याद रखिएगा, संजय सिंह चौहान जो है जिला कांगड़ा के पालमपुर के सलोह गांव के निवासी हैं और जो चौहान जी हैं ये कांग्रेस के राज्य उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं और ब्लॉक कांग्रेस कमेटी सुलह के अध्यक्ष भी ये हैं। तो याद रखना है, अब इन्हें जो है राज्य सहकारी ग्रामीण बैंक के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। ये कहाँ से हैं? तो पालमपुर के सलोह गांव के निवासी हैं ये। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, किस एजेंसियों द्वारा गोविंद सागर झील में आने वाले प्रवासी पक्षियों का सर्वे किया गया? तो ये एजेंसी थी वेटलैंड्स इंटरनेशनल साउथ एशिया और Bombay natural history society. तो दोस्तों वेटलैंड इंटरनेशनल साउथ एशिया जो एजेंसी है, इसकी अगर हम बात करें तो दोस्तों ये एक गैर सरकारी संगठन है जो दक्षिण एशिया क्षेत्र में जो आर्द्र भूमि और उनके संसाधनों और जैव विविधता से बनाए रखने और उसे बहाल करने के लिए काम करते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, वर्ल्ड बैंक हिमाचल को ग्रीन राज्य बनाने के लिए कितनी राशि देगा? तो दोस्तों वर्ल्ड बैंक हिमाचल को ग्रीन राज्य बनाने के लिए 2500 करोड़ रुपए की राशि देगा, ये बात कही गई है, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट 2500 करोड़। नेक्स्ट है, हिमाचल में कितने शिशु एवं मातृ संस्थान स्थापित किए जाएंगे? तो दोस्तों हिमाचल में टोटल 11 शिशु एवं मातृ संस्थान स्थापित किए जाएंगे। हिमाचल को ग्रीन स्कूल कार्यक्रम में कौन सा स्थान मिला? तो ग्रीन स्कूल कार्यक्रम में हिमाचल को पहला स्थान मिला है, दूसरा स्थान मिला है आंध्र प्रदेश को और तीसरा स्थान मिला है पंजाब को। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस संस्थान ने भूस्खलन के पूर्व अनुमान के अधिक सटीक जानकारी के लिए एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एल्गोरिदम की तकनीक को विकसित किया है? तो दोस्तों भूस्खलन जो है हिमाचल में काफ़ी देखने को मिलता है, तो इसकी हमें जो है अधिक सटीक जानकारी मिले इसके लिए एनआईटी हमीरपुर ने जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एल्गोरिदम की जो तकनीक है उसको विकसित किया है। तो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है ये, याद रखिएगा। धर्मशाला में जी ट्वेंटी बैठक कब हुई थी? तो ये हुई थी 19 और 20 अप्रैल को। नेक्स्ट है, मुलेठी की संगठित खेती करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो दोस्तों मुलेठी की संगठित खेती करने वाला जो भारत का पहला राज्य बन गया है वो है हिमाचल प्रदेश। आइए इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश जो है लिकोरिस कहते हैं इसे इंग्लिश में, लिकोरिस यानी कि मुलेठी की खेती का आयोजन करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। पहली बार जो है मुलेठी की जो रोपण सामग्री किसानों को व्यावसायिक रूप से खेती करने के लिए वितरित की गई थी, ठीक है। और भारत में मुलेठी की मांग जो है अधिक है क्योंकि इसका उपयोग केवल मसालों में ही नहीं आयुर्वेदिक दवाओं को बनाने के लिए भी किया जाता है। और दोस्तों वर्तमान में मुलेठी का भारत में बड़े पैमाने पर और अफगानिस्तान, नेपाल और चीन जैसे देशों में भी आयात किया जाता है। चलिए ये थी कुछ मुलेठी से रिलेटेड बातें। अब आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। हिमाचल प्रदेश पथ परिवहन निगम की ride with pride electronic taxi सेवाओं का शुभारंभ किसने किया? तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि हिमाचल की कई जगहों पे जो है टैक्सी सेवा चलाई जाती है जिसका नाम है राइड विद प्राइड। तो ये इलेक्ट्रॉनिक टैक्सी जो है हाल ही में शुरू की गई है, तो इसका शुभारंभ किया है उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री जी द्वारा, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें।
केंद्र सरकार की ओर से शिमला और धर्मशाला स्मार्ट स्मार्ट सिटी के लिए कितने करोड़ रुपए की धनराशि प्रदान की गई? तो दोस्तों इसके लिए जो है 98 करोड़ रुपए की जो धनराशि है वो प्रदान की गई है। याद रखिए स्मार्ट सिटी योजना में खर्च होने वाले जो है 98 करोड़ रुपए शिमला और धर्मशाला के लिए केंद्र सरकार ने मंजूर किए हैं। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Himachal police band harmony of the pine को मुंबई में वर्ष 2023 के लिए किस अवार्ड से नवाजा गया? तो इन्हें मिला है दोस्तों बेस्ट परफॉर्मर बैंड अवार्ड। तो हिमाचल का, हिमाचल पुलिस का ये बैंड है तो ये काफ़ी जो प्रसिद्ध हो रहा है और इन्हें काफ़ी सारे अवार्ड भी मिले हैं और काफ़ी अच्छा बैंड है ये। आइए अगली बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, किसको best adventure destination most scenic roads तथा बेस्ट माउंटेन डेस्टिनेशन श्रेणी का पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है हिमाचल प्रदेश को। इस क्वेश्चन को हम आगे डिस्कस करेंगे क्योंकि इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आगे हमें देखने को मिलेगा, तो उसमें हम डिस्कस करेंगे कि किसे क्या-क्या अवार्ड मिला है। अब अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसने मंडी शिवरात्रि मेले में खोदरा बाजार उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए एक स्टॉल लगाया था? तो ये लगाया था पद्मश्री पुरस्कार विजेता नेकराम शर्मा जी। तो दोस्तों नेकराम शर्मा जी को जो है ये मंडी के निवासी हैं, इन्हें खेती में जो है उत्कृष्ट सहयोग के लिए इन्हें पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था। तो इन्होंने हाल ही में जो मंडी में शिवरात्रि फेमस मेला लगता है उसमें खोदरा बाजार में जो है बाजरा उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए अपना एक स्टॉल वहां पर लगाया था। अगले क्वेश्चन की बात करें, हाल ही में किसे सुखविंदर सिंह सुक्खू का सलाहकार इंफ्रा नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है अनिल कपिल को। तो दोस्तों अनिल कपिल जो है हिमाचल प्रदेश बुनियाद बुनियादी ढांचा विकास बोर्ड और विभिन्न कार्यों के लिए भी सलाह देंगे। तो ये याद रखिए, ये जो हैं सलाहकार मेनली सुखविंदर सिंह सुक्खू जी के हैं, लेकिन इसके अलावा ये और भी कई मामलों पर जैसे कि बुनियादी ढांचा विकास बोर्ड और कई अन्य विभिन्न कार्यों के लिए सलाह देंगे माननीय मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी को। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन है, कौशल विकास, पुनर्वास और विकलांग व्यक्तियों की आधिकारिकता सुंदरनगर के समग्र क्षेत्रीय केंद्र सीआरसी में फिजियोथेरेपी विभाग में किस गुरु द्रोण फिजियो अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ये अवार्ड दिया गया है विख्याता डॉक्टर प्रदीप पाहवा को। तो आइए इनके बात इनकी बात करें तो उन्हें हाल ही में जो है हरियाणा के फरीदाबाद में Manav Rachna international institute of research and स्टडीज में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन फिजियो कनेक्ट थ्री के दौरान जो है सम्मानित किया गया और यह पुरस्कार जो है केंद्रीय बिजली और भारी उद्योग राज्य मंत्री कृष्ण पाल गुर्जर द्वारा प्रदान किया गया था। ये याद रखना है कि किसने दिया है इन्हें ये अवार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसे बेस्ट एडवेंचर डेस्टिनेशन श्रेणी में रिवर राफ्टिंग के लिए पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है मनाली को। आइए इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो इसके बारे में अगर हम बात करें तो दोस्तों बेस्ट एडवेंचर डेस्टिनेशन श्रेणी में जो है रिवर राफ्टिंग के लिए कुल्लू और मोस्ट सीनिक रोड्स की श्रेणी में शिमला किन्नौर मार्ग और बेस्ट माउंटेन डेस्टिनेशन की श्रेणी में शिमला एवं मनाली को जो है विभिन्न राज्यों में स्वतंत्र एजेंसी द्वारा जो सर्वेक्षण हुआ उसमें इन्हें चुना गया है। तो ये याद रखना है, बेस्ट एडवेंचर डेस्टिनेशन की श्रेणी में रिवर राफ्टिंग के लिए कुल्लू, मोस्ट सीनिक रोड कहाँ के हैं शिमला किन्नौर मार्ग और बेस्ट माउंटेन की श्रेणी में शिमला और मनाली को रखा गया है। आइए अगले क्वेश्चन की बात करें। C C T N S Pragati ranking में हिमाचल प्रदेश का देश में कौन सा स्थान रहा? तो दोस्तों सी सी टी एन एस की बात करें तो पहला स्थान जो है रहा है हिमाचल प्रदेश का। तो इसके बारे में बात करते हैं। प्रदेश पुलिस ने जो है सभी राज्यों को पछाड़ते हुए अखिल भारतीय स्तर पर जो है नवीनतम अपराध एवं आपराधिक ट्रेनिंग जो है नेटवर्क प्रगति रैंकिंग में पहला स्थान हासिल किया। दोस्तों यह जो प्रणाली है वो डिजिटल तरीके से अपराधियों को ट्रैकिंग और पुलिस जांच को अपनाने से संबंधित है। आइए आज की वीडियो के लास्ट क्वेश्चन की बात करें तो आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह की स्मृति में रामपुर के स्कूल में चल रही राष्ट्रीय मुक्केबाजी प्रतियोगिता में 75 से 80 किलोग्राम में हिमाचल के बॉक्सर ओलंपिक ओलंपियन आशीष चौधरी ने कौन सा पदक जीता? तो दोस्तों हिमाचल के बहुत ही फेमस ओलंपियन हैं आशीष चौधरी। इन्होंने जो है स्वर्ण पदक जीता है कहाँ पर? जो रामपुर में आयोजित किया गया था। किसकी याद में? पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह जी की याद में। तो दोस्तों ये थे आज की वीडियो के टॉप 50 क्वेश्चन फरवरी से रिलेटेड सारे करंट अफेयर्स। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अच्छे लगे होंगे, अच्छे से समझ आए होंगे। तो दोस्तों वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी है तो उसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you दोस्तों।